तकरीबन 10 दिन होने आए हैं raju srivastav को अभी तक होश नहीं आया है। raju srivastav ने अपनी health के बारे में अपने एक दोस्त को, एक्टर को बताया था। heart attack के 15 दिन पहले ही raju srivastav की उस दोस्त से क्या बात हुई थी और तब raju srivastav ने अपनी health और अपने काम को लेकर क्या कहा था, अब इस एक्टर ने मीडिया में शेयर किया है। ये एक्टर और कोई नहीं बल्कि शेखर सुमन है। शेखर सुमन भी उसी फील्ड से आते हैं जिस फील्ड से raju srivastav है। raju srivastav एक कॉमेडियन है और शेखर सुमन भी शानदार स्टैंड अप comedy करते हैं। शेखर सुमन ने एक इंटरव्यू द्वारा साझा किया कि raju srivastav से उनकी मुलाकात heart attack के 15 दिन पहले ही हुई थी। raju srivastav उनके शो laughter चैंपियन पर आए थे और इस दौरान शेखर सुमन ने raju srivastav के साथ वैनिटी में थोड़ी देर बातचीत की थी। शेखर सुमन ने raju srivastav की health को देखकर उनसे पूछा था कि बहुत दुबले होते जा रहे हो, थोड़ा health पर ध्यान दो। शेखर सुमन ने raju srivastav को ये भी कहा कि ज़्यादा शरीर पर एक्सर्शन मत लो और ज़्यादा हैवी काम मत करो। तब raju srivastav ने उनसे कहा था कि वो बिल्कुल ठीक है, अपनी health का ख्याल रख रहे हैं और उन्हें कोई बीमारी नहीं है। तब ये डिस्कशन हुआ था और उसके पंद्रह ही दिन बाद raju srivastav को heart attack की बात सामने आती है और ये भी पता चलता है कि उन्हें यह हार्ट की प्रॉब्लम लंबे समय से है। तो ये शेखर सुमन के लिए काफ़ी शॉकिंग था। शेखर सुमन कहते हैं कि मैं 25 सालों से raju srivastav को जानता हूँ। हमने रिपोर्टर नाम के शो में नाइन्टीज़ में साथ में काम किया था और अब raju srivastav को लेकर जब इस तरह की खबर आती है तो बहुत दुख होता है। मैं आशा करता हूँ कि raju srivastav जल्द ही ठीक हो। तो कहीं ना कहीं बतौर आर्टिस्ट raju srivastav ने अपना काम चलता रहे और इंडस्ट्री और मीडिया में उनकी बीमारी की खबर ना फैले, इसके लिए भी शायद अपने दोस्तों से, अपने करीबियों से अपनी health के इश्यूज छुपाए रखे और हमेशा यही कहते रहे कि मैं परफेक्टली फ़ाइन हूँ, मैं अच्छा कर रहा हूँ, मैं ठीक हूँ, मुझे कोई बीमारी नहीं है। ये एक पॉजिटिव अप्रोच है ज़िंदगी जीने की और काम करते रहने की। आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।